हेलो फ्रेंड्स, हमारे channel non stop love stories में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं रितु आप सभी के लिए एक और नई स्टोरी के साथ। दोस्तों, स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे channel non stop love stories को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। इससे हमें एक बार फिर से हिम्मत मिलती है आप सभी के लिए एक और प्यारी सी स्टोरी लाने की। तो दोस्तों, आप सभी हेडफोन्स लगा लें और इस स्टोरी का मज़ा आराम से लें। मेरा दावा है कि ये स्टोरी आपके दिल को छू लेगी। तो दोस्तों, मैंने सुना है कि इंसान जैसा सोचता है उसके साथ वैसा ही होता है, इसलिए इस चैनल पर हम आप सभी के लिए लव स्टोरीज़ लेकर आते हैं। जिन लोगों ने हमारी हमें अपनी लव स्टोरीज़ भेजी हैं उन सभी का पूरे दिल से thanks करते हैं, और जो लोग हमें अपनी सक्सेसफुल लव स्टोरीज़ भेज रहे हैं उन सभी का इस चैनल पे स्वागत है। आज की स्टोरी का नाम है लव और lust. तो आप स्टोरी का मज़ा लें। मेरा नाम कंवल है, मेरी उम्र 25 साल की है। मेरा एक भाई है, उसकी शादी हुई हुई है, मैरिड है वो। मेरी एक भाभी है, माता पिता हैं मेरे घर में। हम लोगों का फैमिली बिजनेस है जो कि अच्छा चल रहा है। भाभी की चकचक से मैं तंग आकर दूसरे घर में शिफ्ट हो गया। ये भी हमारा अपना घर है, जैसा वो घर है अच्छा बड़ा, ये भी अच्छा घर है। सिगरेट शराब मैं कभी नहीं पीता। हाँ, मुझे घूमने का शौक़ है जो कि अपने दोस्तों के साथ मैं जाता हूँ। मेरा ख़ास दोस्त में से मेरा एक डिम्पल दोस्त है, उसकी भी मतलब फैक्ट्रीज़ हैं अपनी, फर्म्स हैं उसके पास अपनी, तो मेरा उसके साथ ज़्यादा है उठना बैठना। तो मैं अपने दोस्तों के साथ एक बार राजस्थान के ट्रिप पे गया था। वहाँ पर मैं किले देखने का शौकीन हूँ, तो मुझे किलों में जाना मुझे बहुत पसंद है। वहाँ पर ही एक बार मुझको मतलब किले के अंदर ही दो लड़कियाँ दिखी मुझको, फोटोग्राफी कर रही थी, तो बड़ा अच्छा लगा उन लोगों को देख के। तो मैंने उनसे नाम पूछा। एक ने मुझे अपना नाम ट्विंकल बताया जो मुझे बड़ी प्यारी लगी थी। दूसरी उसकी छोटी ही बहन थी, उसने अपना नाम मुझे शमा बताया। मैंने पूछा, डिम्पल आप क्या करते हो? कहती मैं जॉब करती हूँ। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा शमा, शमा जो थी वो स्टूडेंट थी अभी। मैंने कहा ठीक है। बस मुझे उन लोगों से बात करते ही तकलीफ़ नहीं हुई, बहुत ही इजी लड़कियां थी दोनों। मैंने नंबर एक्सचेंज किया, फ़ोन नंबर। तो अब मैं अपने होटल में आ गया था। मेरे दिमाग से ना वो ट्विंकल निकल नहीं रही थी, सच बताऊं तो। ट्विंकल बड़ी खूबसूरत लड़की थी, उसके बाल बड़े प्यारे से थे, खुले छोड़े हुए थे उस दिन उसने। तो कटिंग थी उसकी, स्टेप कटिंग, मुझे बहुत पसंद आया उसके बाल, और कलर भी उसने बहुत प्यारा किया हुआ था। गोल्डन था उसके बालों में कलर, रेड था और पिंक था। मुझे बड़ा अट्रैक्टिव सा लगा ये बालों का उसका कलर।
अब जब मैं रात को सोया होटल में, पूरी रात मुझे ट्विंकल के सपने आए। अब मैं जब उठा, मैं ब्रश वगैरह मतलब फ्रेश हुआ, मैं सब सोचता रहा, मैंने कहा पूरी रात वो मेरे सपनों में आई। मुझे ऐसा लगा जैसे शायद मुझे उससे प्यार हो गया या कुछ भी है। मैंने उसको फ़ोन मॉर्निंग में ही करा, उसने फ़ोन उठाया, मैंने कहा आप क्या कर रहे हो? कहती मैं ड्यूटी जाने की तैयारी कर रही हूँ। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा क्या काम करती हो? कहती मैं कंप्यूटर का काम करती हूँ, इधर इधर उसने सारा बताया। कहती अच्छा। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा आपके शहर में हम भी रहते हैं जनाब। कहती अच्छा हाँ। मैंने कहा मैं, उसने मुझे पूछा आप क्या करते हो? मैंने कहा मैं अपनी फर्म का डायरेक्टर हूँ, फैक्ट्रीज और फर्म्स हैं मेरे पास। तो बड़ी खुश हुई वो। तो मैंने कहा आप हमारे पास आके काम कर लो। कहती नहीं जी, कहती दोस्ती में काम नहीं होता। मैंने कहा अच्छा। तो बस इसी तरह हम लोग वीडियो कॉल पे बात करने हमने उस दिन से शुरू हुआ और मुझे रोज़ रात को उसके सपने आने शुरू हो गए, बहुत आते थे। तो मैं वीडियो कॉल्स पे बातें करता रहा, उससे करता रहा करता रहा, इतनी बातें की कि हम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। तो अब मुझे था कि मैं इसके साथ मैरिज कर लूँ। तो मैंने डिम्पल को, मैंने सॉरी मैंने ट्विंकल को पूछा, मैंने कहा ट्विंकल आप अपने घर में मतलब अपने मम्मी डैडी से मुझे मिलवाओ। तो उसने मुझे बताया कि उसके मम्मी डैडी इस दुनिया में नहीं है। अब मुझे बहुत बुरा लगा क्योंकि शमा जो थी अब ट्विंकल के आने के बाद तो वो तो अकेली हो जाती। अब मुझे था कि मुझे शमा को भी अपने पास रखना है। मैं समझ गया था इस बात को, ट्विंकल ने मुझे बता भी दिया था। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं उसको पढ़ाऊँगा, छोटी है वो। तो मैंने अपनी मम्मी से बात की, मम्मी कहती हाँ हाँ मतलब बुला लेना। अब मैंने सोचा क्या देखा दिखाई करनी, मैंने जाके कोर्ट में मतलब एप्लीकेशन डाल दी मैरिज के लिए, जैसे मतलब वकील ने सब बताया था। तो मैंने मतलब शादी करके मैं सीधा अपने घर लेके गया मम्मी को, मम्मी के पास। उसने रेड ड्रेस पहना हुआ था ट्विंकल ने, बेहद खूबसूरत लग रही थी। मेरी मम्मी ने मेरे को देख कर ही कान मेरे पकड़ लिए, एक ज़ोर से कान मचोड़ा मेरा। मैंने चिल्लाया, मैंने कहा मम्मी छोड़ दो, अब तो मैं शादीशुदा हूँ, बड़ा हो गया हूँ। <laughs> मेरी मम्मी कहती ये क्या किया, बताया क्यों नहीं, हमने मना करना था तुझको। मैंने कहा नहीं मम्मा ऐसी तो कोई बात नहीं थी। फिर कहते तूने कोर्ट मैरिज क्यों की, तूने क्या सोचा हम लोग मना कर देंगे, तेरी शादी नहीं होने देंगे, क्या क्या तूने इसको पट्टी पढ़ाई ज़रा बता। मैंने कहा कुछ नहीं पढ़ाई मम्मा, मैंने तो कोर्ट मैरिज ऐसे ही करा ली। फिर मैंने कहा अच्छा मेरे को पहले कुछ खाने को दो। फिर मेरी माँ ने मतलब हमारे लिए टेबल तैयार कर दिया, माँ पास बैठ गई। तो अभी भैया और पापा थे नहीं, भाभी थी, भाभी ये सब देख रही थी। तो मैंने अपनी माँ को उसके हाथ पे मैंने प्यार से हाथ रखा और हाथ को उसके मलते हुए मैंने कहा मम्मा ट्विंकल के घर में कोई नहीं है, मम्मी डैडी नहीं है इसके। ओहो, मेरी मम्मी कहती इसीलिए तूने कोर्ट मैरिज करवाई? मैंने कहा हाँ। मैंने कहा मम्मी मैं सब देखना था कि इनके ऊपर भी ज़्यादा बोझ ना पड़ जाए, तो कौन मानता है इन सब बातों को। मैंने कहा कि अगर इसके मम्मी डैडी नहीं है तो भी लोगों ने तो यही कहना था ना, शादी तो वैसे होती है, शादी तो वैसे होती है। इसीलिए मैंने अपनी समझदारी की। मेरी मम्मी ने मेरे ना कंधे पे थपकी दी, मम्मी कहती बहुत अच्छा किया। तो मैंने कहा और वो जो आपने कान खींचा था वो? <laughs> मेरी मम्मी कहती दूसरा भी खींचूं? मैंने कहा नहीं। फिर मैंने अपनी माँ को प्यार से बातों बातों में बताया खाना खाते हुए। मैंने कहा मम्मा इसकी एक छोटी बहन है, उसको मैंने अभी घर पे लेके आऊँगा। मेरी मेरी मम्मी समझ गई थी कि वो बेचारी कहाँ रहेगी। फिर मेरी मम्मी कहती इनका घर कैसे चलता था। फिर ट्विंकल ने खुद ही बताया, कहती मैं जॉब करती हूँ। अच्छा, बस ये ऐसी इंट्रोडक्शन हुई। मैं तो उसको लेके घर आ गया, साथ में मैं क्षमा को भी लेने चला गया। मतलब मैं तो अपने घर में आ गया था। फिर मेरी मम्मी ने एक बहुत बड़ा सा फंक्शन रखवाया शादी का, बड़ा अच्छा लगा मुझको। तो अब मैं क्षमा को यहाँ ले आया था, तो उसके कॉलेज जो थे यहाँ से ही स्टार्ट करने थे। सबसे पहले तो मैंने एक स्कूटी लेके दी उसकी छोटी बहन को। मैंने कहा ये आपके लिए, अपनी स्टडी आराम से करो। तो उसने मुझे बताया, कहती मैं स्टडी में थोड़ी सी वीक हूँ, तो आप मुझे पढ़ा दिया करोगे। मैंने सब्जेक्ट पूछे तो मैंने कहा हाँ मैंने बीसी में किया है, तो एमबीए। तो मैंने कहा मैं भी आपको स्टडी करवा दूँगा। वो कहती ठीक है। बस शाम को फिर मैं बैठ जाता था तो क्षमा को लेके मैं कहता था चलो स्टडी करो। मैं बहुत स्ट्रिक्ट था। तो इन बिटवीन मैंने सब कुछ नोट किया। जो ट्विंकल थी ना मेरी वाइफ, उससे मिलने बहुत लोग आते थे। वो अपने रूम में चली जाती थी, बहुत लोग उससे मिलने आते थे, पता नहीं क्यों। और सब लोग बड़ी जल्दी में होते थे, हमें ट्विंकल मैडम से मिलना है, हमें ट्विंकल मैडम से मिलना है। ट्विंकल उनसे मिलती थी। बस फिर उसके बाद मैं अब जब हमारा सारा कुछ फंक्शन वगैरह ख़त्म हो गया तो मैं ट्विंकल को अब हनीमून पे लेके जाना चाहता था। तो मैं हनीमून पे लेके गया। तो शमा हमारे साथ ही थी, बेचारी शमा कहाँ जाती इधर उधर। तो शमा को साथ ही रखा हमने। शमा जो थी वो मेरी फ़ोटोग्राफी करती थी हम दोनों की। तो मैं तो हंसता था, मैं कहता था तुझे फ़ोटोग्राफी करने के लिए लेके आया हूँ। <laughs> तो वो गुस्सा कर जाती थी मेरी बात का। बस फिर फिर मैं घर आ गया। हम मतलब मैंने बिज़नेस भी तो अपना कंटिन्यू करना ही था ना। तो मैं घर आ गया। तो एक नाइट मेरी आँख खुली तो जो मेरी वाइफ थी वो कमरे में नहीं थी। अब मुझे डाउट हुआ, मैंने कहा ये कहाँ चली गई। पहले मैंने सोचा बाथरूम में होगी। काफ़ी देर तक मैंने वेट किया, वो बाथरूम से नहीं आई, बाथरूम में थी नहीं। मैंने बाथरूम का दरवाज़ा हल्का सा खोला, देखा तो बाथरूम में कोई था ही नहीं।
अब मुझे थोड़ा सा डाउट हुआ। मैंने पूरे घर में देखा तो एक कमरे के मतलब दरवाजे के नीचे से जो थो, थोड़ी सी लाइट आती ना वो आ रही थी, पर खिड़कियों से लग रहा था कि वो लाइट जो है मतलब कमरे की लाइट नहीं है। मैंने खिड़की से थोड़ा सा मतलब कांच की खिड़की थी तो मैंने शो नहीं होने दिया कि कोई बाहर देख रहा है। मैंने थोड़ा सा देखा अंदर तो इसने ट्विंकल ने एक बड़ा सा स्टार बनाया हुआ था और उसके ऊपर कैंडल्स रखी थी, बीच में खुद बैठी थी, पता नहीं क्या क्या बोल रही थी। इसके सामने पता नहीं क्या क्या चीज़ें, नींबू, लाल सा सिंदूर, बहुत कुछ पड़ा हुआ था। अब मैं समझ गया था कि ये क्यों लोग इसको मिलने आते हैं और ये क्या काम करती है, और मैं डर गया था। तो फिर मेरा मन नहीं लगा बस घर में। मैं सुबह मॉर्निंग में ड्यूटी भी नहीं गया, मैं अपने ऑफिस नहीं गया, मैं सीधा डिम्पल से मिलने गया। तो बस फिर डिम्पल को मैंने मतलब मैं अपनी हर एक बात डिम्पल से शेयर करता था। मैंने डिम्पल से ये बात भी शेयर करी, मैंने कहा यार मैंने आज ट्विंकल को ऐसे ऐसे देखा। कहता अच्छा, कहता कहीं वो भूत को तो नहीं बुलाती। <laughs> मैंने कहा यार अभी तक तो मैंने भूत देखा नहीं, लेकिन आगे का मैं कह नहीं सकता। तो बस फिर फिर मैं चिकन खाता था, तो मैं जाते जाते मैंने सोचा चल यार चिकन बनाते हैं आज, चिकन पार्टी करूँगा। मैंने चिकन लिया और मैं सीधा घर चला गया और मैंने ट्विंकल के सामने रखा और ट्विंकल ने जब चिकन को देखा तो उसकी चिकन से आंखें इधर उधर हुई नहीं, बस चिकन को ही वो देख रही थी बड़े ध्यान से। मैंने कहा डिम्पल आप बना दो, और सॉरी ट्विंकल आप बना दो। चली गई फिर वो किचन में, उसने बनाया। तो मैं अब मतलब बाहर ही था, मैंने नोट किया कि उसने एक कच्चा चिकन का जो पीस था ऐसे ही मुंह में डाल के चबा रही थी वो। मैं डर गया था ये देख के, और पता नहीं कितने और रूप देखने थे इसके। तो उस नाइट इसने मेरे साथ जो फिज़िकल मतलब रिलेशन है इस तरीके से बनाए कि वो कुत्ते जैसे घुर्रा रही थी और मुझे लग ही नहीं रहा था कि ये ट्विंकल है। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे पता नहीं कौन सी औरत है ये, ऐसे मेरे साथ मतलब जिस तरीके से कर रही है, तो मुझे तो ऐसा लग रहा था जैसे मेरा रेप कर रही है, ये क्या कर रही है। अब मुझे उससे डर लगने लग गया था। तो बस जब मेरे से मतलब मुझे अच्छा नहीं लग रहा ना, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, और फिर मैंने उसको पूछ ही लिया। मैंने उसको ऐसे थोड़ा सा अपने से दूर का, करा और मेरे मुंह से अचानक ही निकल गया। मैंने कहा आप कौन हो? उसके अंदर से एक औरत बोली, कहती मैं दीपाली का हूँ, और उसकी आवाज़ भी ट्विंकल की नहीं थी। ये मेरे मैंने जब इसने मेरे को ऐसे बोला तो सचमुच में डर गया। मैंने कहा ये क्या है, मतलब मैं समझ गया था ये ट्विंकल है ही नहीं है, ये तो कोई और ही है इसके अंदर। तो अब मैं घर घबराया घबराया रहता था। अगले दिन मैंने फिर बंक मारा, मैं सीधा डिम्पल के ऑफिस में गया। डिम्पल कहता तू क्या कर रहा है यहाँ पर, रोज़ आ जाता है, क्या बात हुई आज? मैंने उसको बताया, मैंने कहा यार नाइट में ऐसे ऐसे हुआ। कहता अच्छा। कहता अब मैं तुझे एक बात कहता हूँ, ध्यान से सुनना। मैंने कहा बोल। कहता तू सिगरेट पीनी शुरू कर दे, भूत प्रेत ना अंगारे को देख के पास नहीं आते, आग को देख के। मैंने कहा अच्छा। कहता हाँ। कहता रोज सिगरेट पिया कर, सिगरेट की डब्बियाँ ढेर सारी रख ले और अपने पास माचिस या लाइटर भी रखा कर। मैंने कहा हाँ यार तू बिल्कुल ठीक बोल रहा है। मैं घर जाने से पहले मैंने सिगरेट्स ले ली, पाँच छः पैकेट लिए। सच बताऊँ तो मुझे सिगरेट पीनी भी नहीं आती थी, लेकिन फिर भी मैंने लिए। अब मैंने लाइटर भी ले लिया। तो तो मैं जब घर गया तो घर का जो माहौल था ना, अब मुझे उस अपने ही घर से डर लगने लग गया था। सारी लाइट्स ऑफ थी, डिम लाइट हर एक कमरे में ऑन थी। मैंने कहा ये तो भूत तो नहीं रहते इधर, मुझे तो डर लगने लग गया। फिर मैंने फटाफट अपनी सिगरेट जलाई, जैसे मेरे को पीनी नहीं आती थी, मैं फू फू करता रहा, बस उसका धुआं छोड़ता रहा। तो ट्विंकल आई, ट्विंकल कहती आप सिगरेट पी रहे हो? मैंने कहा हाँ, मैंने सिगरेट पीनी शुरू कर दी। कहती कब से पीते हो? मैंने कहा मैं बहुत देर से पीता हूँ, बस मैं उससे बात नहीं करना चाहता था और मैं चाहता था ये मेरा पीछा छोड़ दे। कहती आप कब से पीते हो? मैंने कहा मैं बचपन से पीता हूँ। तो ऐसे कह के ना, अरे वो मुझे ध्यान से देखने लगी, मैं तो उससे पीछा छुड़ाना चाहता था। मैं कहा बस मेरे से बात ना करे। मैंने दूसरा दरवाज़ा कमरा खोला, मैंने उधर मतलब सब बेड बुड तो लगे ही हुए थे, सारे कमरे हमारे सेट थे। तो मैंने अपना सामान थोड़ा उधर रखा, ड्यूटी जाने वाले कपड़े वगैरह मैंने सब कुछ उधर रख दिया, थोड़ा थोड़ा सामान, ताकि इसको कोई शक ना पड़े। कहती है आप क्या कर रहे हो? मैंने उसको बोला मुझे ऑफिस का बहुत ज़्यादा पेंडिंग वर्क पड़ा हुआ है, मैं इधर बैठ के ऑफिस का काम करूँगा और अगर मुझे नींद आई तो मैं यहाँ ही सो जाऊँगा। और सच बताऊँ तो वो यही सुनना चाहती थी, क्योंकि वो रात में अपने काम में बिजी होती थी। वो कहती ठीक है। मैंने कहा ठीक है ठीक है। तो बस मैं फिर अब अपना कमरा मैंने अलग कर दिया। तो अब जब भी मुझे रात को डर लगता या फिर दिवाली का मुझे महसूस होती इधर उधर कि मेरे आसपास कोई है, मैं फटाफट एक सिगरेट पीता, अपनी खिड़कियां खोल लेता ताकि अगर कुछ है तो वो बस बाहर चला जाए। मेरे को तो डर लगता था अपने कमरे में। तो स्मोक मैं बहुत करनी शुरू कर दी थी। अगले दिन मैं सुबह सुबह मैं फिर ऑफिस नहीं गया, मैं सीधा अपनी माँ के पास गया। मेरी माँ ने जब मुझे सुबह सुबह देखा ना, उसने एक बात बोली। वो कहती कंवल क्या हो गया? मैंने अपनी माँ को देख के, जैसे वो सब कुछ जानती हो या कैसे माँ ने बोल दी या ये शब्द, मुझे नहीं पता। मैंने कहा माँ आज मेरा सिर बहुत दर्द हो रहा है, आज मैं तेरे से तेल मालिश करवाने आया हूँ। अच्छा अच्छा कहती। तो फिर बस उसने तेल मालिश करी मेरी, मैंने उसके मतलब गोद में अपना सर रख दिया। फिर मेरी माँ ने बड़े प्यार से मेरा सर सहलाया। मेरी माँ कहती कोई गलती हो गई? अब मैं क्या बताता उसको, जैसे वो तो ना अंदर की दिल की सारी बातें जानती थी।
ऐसे बात कर रही थी। अब मैं उसको क्या बताता, मेरे से क्या गलती हो गई। पर जब मैं अपने घर में आता, आया मैं अपने घर में, क्षमा को मैं वैसे ही पढ़ते देखता, कभी वो टेरेस में होती पढ़ रही, कभी लॉन में बैठी होती स्टडी कर रही, कभी अपने कमरे में, कभी किचन में चाय बनाती या कॉफ़ी बनाती अपने लिए, फिर अंदर घुस जाती स्टडी के लिए। अब मुझे क्षमा जो थी मुझे बड़ी मासूम लगने लग गई। तो अब मेरा ये था कि मैं कहा क्षमा ही मेरे लिए चाय को कॉफ़ी बनाए, खाना भी यही बनाए। वो आई फिर मेरे पास पढ़ने के लिए, कहती जीजू बाहर बैठे स्टडी के लिए। मैंने उसको एक बात साफ बोल दी, मैंने कहा स्टडी तो मैं रोज़ करवाता हूँ ना आपको। कहती हाँ जी। मैंने कहा इसके बदले में मुझे क्या मिलता है? अरे वो बेचारी मासूम सी मुझे देखने लग गई, कहती आपको क्या चाहिए? मैंने कहा मुझे खाना चाहिए होता है, मुझे चाय कॉफ़ी चाहिए होती है, तुम अकेले अकेले पीती हो। अरे कहती आप मुझे एक बार बोलो तो सही कि आपको चाय चाहिए, कॉफ़ी चाहिए, खाना चाहिए, मैं उसी टाइम कर दूँगी। मैंने कहा मेरे सामने तुम कॉफ़ी बनाती हो अपने लिए, अपने कमरे में चली जाती हो, चाय बनाती हो तो भी अपने कमरे में, यार कोल्ड ड्रिंक पीती हो तो भी अकेले पीती हो, खाना भी तुम अकेले खाती हो। मैं कहा ये कोई बात नहीं हुई, अगर तुम मुझे सचमुच इज्जत देती हो कम से कम पूछ तो लिया करो खाने को। वो कहती जीजू अब आप जब बोलेगे खाने के लिए मैं तभी आपके लिए खाना डाल दूँगी। मैंने कहा ये हुई ना अच्छी लड़की वाली बात। कहती हाँ। तो मुझे सच बताऊँ तो क्षमा बड़ी मुझे ना मासूम सी लगती थी। और वहीं पर रात रात को जब डिम्पल का कमरा खुलता था ना, सच बताऊँ तो रातों को तो नींद मुझे आती नहीं थी। मैं सुबह सुबह सोता था, सुबह चार बजे सो जाता था, सुबह के दस बजे तक मैं सोता रहता था। अब मेरा टाइम टेबल ही बिगड़ ही गया था। तो रात को मैं चुपचाप उठ के उसी कमरे में देखता था, ये उस कमरे में इसने बड़ा सा स्टार बनाया होता था, वो कमरा तो पूरा खाली था, इसके स्टार बनाने के लिए बड़ा अच्छा था। ये स्टार बना के उसमें पता नहीं क्या क्या करती थी। और फिर दिन में लोग इसके पास आते थे, अगर मैं छुट्टी लेता था ऑफिस से तो देखता था इसके पास लोग आ रहे हैं, और ये अपने कमरे में बैठी होती थी। एक दो बार मैंने खिड़की के पास से भी देखा, लोग इसको पैसे देते थे और ये उनका काम करती थी। तो बस फिर फिर मेरे से दिवाली का जो थी, जो इसके अंदर थी, उस वो भी मेरे को दिखती थी, बात करती थी मेरे से। तो मैं डरता रहता था उससे, कभी इधर मतलब मैं सिगरेट पीता था जब वो मेरे को दिखती थी, रात का रात को मुझे दिखती थी और मुझे हमेशा कहती थी मुझे मुक्ति चाहिए, मुझे मुक्ति चाहिए। तो मैं बड़ा परेशान होता था ना, मेरा ऑफिस में मन लगना, अगर मैं अपने घर जाता माँ के पास, माँ मुझसे डायरेक्ट ही पूछ लेती क्या बात हो गई है। मैं कहाँ जाता तो मेरे को डिम्पल ही एक दिखता था, डिम्पल के पास में चला जाता था। तो डिम्पल मुझे कोई कोई बातें बताता था, यार ऐसे कर, यार वैसे कर, ये चुड़ैलें भाग जाएंगी तेरे पास से। डिम्पल मुझे बहुत कुछ पूछता था, लेकिन जब वो मेरे से क्षमा की बात करता था ना, मैं कहता था यार वो बहुत मासूम है, उसको तो कुछ पता ही नहीं है। मैं कहता था सब ये ना ट्विंकल है जड़ इस बात की। <clears throat> फिर एक दिन मेरे पास शमा आई। शमा मेरे को बोलती है, कहती जीजू मुझे स्टडी करा दो। मैंने कहा स्टडी मैं करा दूंगा, पहले आप मेरे पास बैठ, मुझे बात करनी है। मैं इसको छत पे ले गया। कहती बोलो जीजू। मैंने कहा मैंने कहा तेरी सिस्टर जो है वो ये सब करती, तुझे पता है? उसने मेरी तरफ बड़े ध्यान से देखा और मुझे समझ आ गया इसको सब पता है। मैंने फिर उससे डायरेक्ट पूछा, मैंने कहा कब से करती है तुझे पता है? कहती जब से मम्मी डैडी की डेथ हुई है तब से। मैंने कहा इसने कहाँ से सीखा? कहती मुझे नहीं पता। तो मैंने पूछा, मैंने कहा मम्मी डैडी की डेथ के बाद कैसे हुआ ये सब कुछ? कहती इसको मम्मी डैडी दिखते थे तो ये उनसे हेल्प लेती थी, आज मुझे ये चाहिए, आज मुझे वो चाहिए। मैंने कहा फिर? फिर कहती मुझे नहीं पता, इसने फिर एक आंटी के पास ये रेगुलर जाती थी, वो ये सब जानती थी। तो मैंने कहा उसी से सीखा होगा ना इसने? कहती हाँ मुझे भी ऐसे ही लगता है इसने उससे सीखा है। तो मैंने कहा ये जो लोग आते हैं ये किस लिए आते हैं? वो कहती है अपनी समस्याएं लेके आते हैं, उसका समाधान करते हैं और इसको दीदी को पैसे देते हैं। हम लोग जैसे मतलब बड़े हुए, हमने स्टडी वगैरह की मैंने, तो कहती सब दीदी के पास ऐसे ही पैसे आते थे, दीदी सबका काम कर देती है और बदले में हमें पैसे मिल जाते हैं। मैंने कहा अच्छा। तो मैंने कहा तुम्हें इसके बारे में पता था? कहती तो हम लोग क्या करते। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। बस फिर मैंने उसको स्टडी कराई, मुझे पता चल गया यार और बंदा क्या करे, जिस बंदे के पास माँ बाप ना हो, कोई सपोर्ट ना हो, वो इंसान और क्या करे। फिर अब मुझे दिवाली का बार बार सपने में दिखती थी, वो मुझे आके हमेशा कहती थी मुझे मुक्ति चाहिए, तो कंवल मुझे मुक्ति दिला दो, कैसे भी मुझे मुक्ति दिला दो। बड़ी मिन्नतें करती थी। जब मैं कभी कभी आंखें खोलता था वो मेरे बिस्तर के पास बैठी होती थी और मैं एकदम छलांग मार के उठता था उसको देख के। मैं एकदम इधर उधर देखता था मेरी माचिस या फिर लाइटर कहाँ है, और फटाफट मैं सिगरेट पीने लग जाता था ताकि मेरे से दूर रहे। तो दूर हो जाती थी वो सिगरेट से। तो एक दिन मैंने हिम्मत करके पूछ लिया, मैंने कहा दिवाली का तू क्या चाहती, मेरे पास मत आया कर, मुझे डर लगता तेरे से। दिवाली का कहती है कि मुझको मुक्ति चाहिए, मुझे मुक्ति दिला दो प्लीज़। मैंने कहा कोई मुक्ति कोई ऐसी चीज़ थोड़ा ना, मूंगफली थोड़ा ना, मैं तुझे ये दस रुपये की लेके ख़रीद के दे दूँ, ये ले भाई तेरी मुक्ति। मैंने कहा मुक्ति किस तरीके से तुझे मिलेगी मुझे नहीं पता। उसने मुझे बताया, कहती ये जो ट्विंकल है ना, ट्विंकल के गले में एक काला धागा है। मैंने कहा हाँ मुझे पता है इस बात का, मोटा सा काला धागा उसने बांधा है, उसमें गिठाएं भी हैं। कहती हाँ। कहती उस गिठाओं में उसने मुझे तंत्र शक्ति से उसने मुझे कैद किया हुआ है। मैंने कहा अच्छा। कहती, मैंने कहा अब तेरे को मुक्ति कहाँ से मिलेगी? कहती किसी भी बहाने उसका जो काला धागा है ना उसको तुम काट के जला दो, मैं मुक्त हो जाऊंगी। मैंने कहा तो फिर दोबारा तो नहीं तुम मुझको दिखोगी? कहती नहीं, मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ूंगी, ना मैं मतलब तुम्हारे साथ कुछ गलत करूंगी, बस मैं मुक्त हो जाऊंगी। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा कभी मेरे को मौका मिलेगा तो मैं ज़रूर करूँगा। कहती मौका मिलता नहीं है, मौका हमें खुद ढूंढना पड़ता है।
मैंने कहा देखो मुझको चुड़ैलों से ना ऐसे बात कर डिबेट्स करने नहीं आते, आप प्लीज़ मुझे थोड़ा सा टाइम दो, मैं कर दूंगा, ज़रूर करूँगा, प्रॉमिस। कहती हाँ मैं वेट करूँगी, और वो फिर चली गई। अब मेरे दिमाग में आ गई बात कि डिम्पल के गले में से वो काला धागा निकालना है। मेरे को बस ये था कि वो निकालना ही निकालना है, और जो भी इसके पास पावर है, मैं नहीं चाहता था मेरी वाइफ के पास ऐसी कोई पावर हो। मैं चाहता था मेरी वाइफ बिल्कुल नॉर्मल हो, एक अच्छी इंसान हो, बस। मुझे और उससे कोई चाहिए नहीं था कुछ भी, बस एक अच्छी इंसान हो, यही मुझे चाहिए था। ना तो मैंने उससे पूछा था किस फर्म में काम करती है वो, कौन सी फैक्ट्री में काम करती, कौन से ऑफिस में काम करती, मुझे कुछ पता ही नहीं था उसके बारे में। तो अब मुझे पता चला वो क्या काम करती थी। बस फिर अब मैं बड़े प्यार से हमेशा ट्विंकल से बातें करता। अब मैं उसको खुद ही बोलता, मैं कहा चाय पिए, वो कहती हाँ। फिर मैं फटाफट क्षमा को बोलता, क्षमा चाय बना दो दो कप हम दोनों के लिए, वो बनाती। फिर मैं ट्विंकल को प्यार से बाहर भी लेके जाता था। अब मैं उससे ज़्यादा प्यार जताने लग गया था, मुझे पता था मुझे क्या स्टेप उठाना है। तो मैं उसके सर पे बार बार प्यार से हाथ फेरता, उसे ये सब बड़ा अच्छा लग रहा था। तो कहती आप में इतना चेंज कैसे आ गया? मैंने कहा बस थोड़ा बिजी था, अभी फ्री हुआ हूँ। कहती अच्छा। बस मैं उससे ढेर सारी बातें करता और उससे बड़े वादे करता कि मैं तुम्हारे लिए ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मैं एक और घर बनाऊँगा, बड़े वादे करता मैं उससे। और मेरे मतलब दिमाग में बस यही होता कि वो मुझे काला धागा जो है वो निकालना है। एक दिन उसके सर में बड़ा दर्द हुआ, तो कहती कंवल आज मेरे सर में बहुत दर्द है। अरे मैंने कहा सर में दर्द है? मैंने कहा देखो मेरी मम्मी जो मसाज करती है ना सर पे, उससे मेरा दर्द एकदम गायब हो जाता है। मुझे कहती चलो फिर मम्मी के पास चलते हैं। ओ मैंने कहा मैं भी तो कर सकता हूँ। कहती हाँ। मैंने कहा बैठो आप। मैंने उसको प्यार से बड़े बिठाया, उसके सर पे मसाज करता रहा, करता रहा, करता रहा। तो तेल रखने के बहाने मैं मतलब मुड़ा, मैंने कहा एक मिनट मैं तेल रख दूँ। वहाँ से मैंने हल्के से कैंची उठा के वहीं पास में ही रख ली अपने। अब मैं उससे मसाज कर रहा था, करते करते मैंने कैंची ली, कैंची से मैंने उसका धागा काटा, हल्के हल्के मैंने धागा खींचा, अपने पास रख लिया, अपने पैर, अपने मतलब टांग के जो होता है ना थाई, उसके नीचे रख लिया और मैं उसके मसाज करता रहा, करता रहा, बड़े प्यार से मसाज कर रही। कहती आज ऐसा लग रहा है जैसे सारी टेंशन मेरी निकल गई हो। मैंने कहा टेंशन तो हमेशा निकलनी चाहिए, टेंशन अपने सर के अंदर नहीं घुसा के रखनी चाहिए। मैंने कहा देखो जिस तरीके से हम मोबाइल है, जो मोबाइल में हम लोग ज़्यादा स्टोरेज कर देते हैं तो मोबाइल हैंग होने लग जाता है ना। मैंने कहा इसीलिए ऐसे ही हमारा माइंड है, हम लोग ओवर थिंकिंग करते हैं ना तो हम खुद ही हैंग होने लग जाते हैं। मैंने कहा इससे बेटर है कि जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं ना उसको माइंड से डिलीट करो और दोबारा कंटिन्यू करो लाइफ।
कहती वो तो है। मैंने कहा इसीलिए, मैंने कहा जैसा मोबाइल है वैसा ही हमारा माइंड है, तो अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए सब पुराने जो डाटा है वो क्लीन करो, फिर से ज़िंदगी जियो खुशी से। कहती हाँ। बस ऐसे बातें मैंने उसको बातों में लगाया प्यार प्यार से। फिर वो खाना बनाने के चली गई किचन में और यहाँ पर मैं अकेला था। मैंने उसका धागा था पॉकेट में डाला और मैंने फटाफट अपना लाइटर लिया। मैं सीधा टेरेस पे गया, छत पे। छत पे मैंने ये बोला, मैंने कहा दिवालिका मैं तुम्हें मुक्त कर रहा हूँ, कोई नुकसान मत करना आप मेरा। बस उस टाइम मैंने वो धागा जलाया। वो धागा जैसे ऐसे जला जैसे किसी बम को आग लगा दी हो ना, शर्र करके बड़ी तेज़ आवाज़ आई और एकदम जल गया वो। मैंने कहा ये मतलब मैंने अपने मन मन में सोचा ये क्या हुआ, और वो धागा जल गया। अरे मैंने इसके धागे की राख भी अपने इधर नहीं रखी छत पे, मैंने सारी इधर उधर करके फेंक दी, बस ऊपर ही छत पे इधर उधर कर दी मैंने। तो बस ये था मेरा, मैंने अपना मतलब मिशन पूरा कर लिया जो मेरे को दिवालिका ने बोला था। अब मैंने सोचा कि शायद मुझे अब सिगरेट पीने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मुझे कभी दिवालिका नहीं दिखेगी। तो मैं फिर अब अपना मतलब डिम्पल के पास मैं अगले दिन ही पहुंच गया। तो डिम्पल मुझे कहता क्या हुआ? मैंने कहा यार वो मुझे ऐसे ऐसे सपने में बोलती थी ना। कहता हाँ। कहता कर दिया? मैंने कहा और क्या। मैंने कहा आई थी वो मेरे पास, कहती सर दर्द हो रहा है। मैंने बड़े प्यार से उसका सर चंपी करते करते मैंने काला धागा काट दिया और मैंने कहा छत पे जाके जला दिया। कहता बहुत अच्छा काम किया, अब उसके पास कोई पावर नहीं रहेगी, देखते हैं वो क्या करती है। मैंने कहा हाँ। बस फिर मैं जब आया ड्यूटी से तो बड़ी रुखी रुखी मेरे से बात नहीं कर रही थी। मैंने कहा क्या हुआ ट्विंकल? उसने मेरे पर एक गहरी सी नज़र डाली, कहती तुम्हें नहीं पता क्या हुआ? मैंने कहा मैंने कहा इसमें क्या हुआ, मेरे को बताओ क्या बात हो गई तुम्हारे साथ? कुछ नहीं कहती और खिंच से अपने कमरे में चली गई। मैंने कहा कोई बात नहीं। मैंने शमा को बोला, मैं कहा शमा खाना लगा दो। उसने लगा दिया, मैंने खा लिया। उसके बाद मैंने चाय कॉफ़ी भी उसी से बोला, मैंने कहा ये इसको छोड़ो ट्विंकल को। तो बस फिर मैं मैं मतलब अब टेंशन फ्री था। मैंने कहा अब इसके पास कुछ नहीं है ना, ये कभी मेरे को डरा पाएगी ना कभी कुत्ते जैसे मतलब घुर्राएगी। क्योंकि ना जब ये सब उसके पास पावर थी ना, सच बताऊं वो मुझे कभी मासूम नहीं लगती थी। मुझे हमेशा ऐसा लगता था इसके भोले भाले चेहरे के पीछे ना एक चुड़ैल छुपी हुई है जो मेरा नुकसान कभी भी करेगी। कभी मुझे लगता था ये मेरा खून पिएगी, कभी मुझे लगता था मुझे मेरे ऊपर जादू टोने करेगी। मैं हमेशा ऐसा सोचता रहता था। और कभी कभी मेरे पास भी होती थी ना, मुझे ऐसा लगता था जैसे कि इसके अंदर कोई चीज़ है जो ये मेरे पास है, ये ये नहीं है कोई और है। अब मेरे को ये, मैं मतलब फ्री माइंड से था, मुझे ये था कि अब ये ही है, चाहे ये गुस्सा करे, चाहे प्यार करे, चाहे मजाक हंसे, जो मर्जी करे, अब ये मुझे पता था ये ही है, इसके अंदर वो नहीं है।
तो अब लोग जो आते थे, लोगों का भी किसी का कोई काम नहीं होता था, ये चुपचाप उनको वापस भेज देती थी, बाहर से ही कह देती थी उनको, कह दो मैं हूँ नहीं। ठीक है, मैंने कहा मेरे को तो और क्या चाहिए था, मुझे ये नॉर्मल ही चाहिए थी। तो नॉर्मल भी हो ही रही थी अब ये धीरे धीरे। तो एक दिन मैंने इसको बोला, मैंने कहा चलें फिर कहीं घूमने, नहीं मानी ये। फिर फिर एक दिन अपने आप ही अपना सूटकेस वगैरह लिया, कहती मैं थोड़े दिनों के लिए बाहर जाना चाहती हूँ। तो मेरे से परमिशन नहीं ली, मुझे बता रही थी ये। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा आपको मैं छोड़ आऊँ? कहती नहीं मैं खुद जाऊँगी। मैंने कहा कहाँ जाना चाहती हूँ? कहती मैं मनाली जाना चाहती हूँ। मैंने कहा अकेले क्या करोगी? कहती बस अब मैं थोड़े दिन अकेले ही रहना चाहती हूँ। मैं मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा जब तुम आओगी ना तुम्हारे कमरे में मैं अपना बेड लगा लूँगा, मतलब मैं उधर ही सोया करूँगा फिर तुम्हारे साथ। इसने मुझे बड़े ध्यान से देखा, हूँ करके चली गई सर उधर मार के। मैंने कहा ठीक है। बस ये बाहर गई और फिर मेरे को एक घंटे में मुझे कॉल आया, पुलिस कॉल था। कहते आप यहाँ पहुँचो जल्दी। मैं वहाँ पर पहुँचा तो सामने एक बॉडी पड़ी हुई थी, उसके ऊपर वाइट कपड़ा था। उन्होंने मुझे पास बुलाया, उन्होंने वो कपड़ा हटाया। मैंने सामने ट्विंकल को लेटे हुए देखा। कहते ये कौन है? मैंने कहा ये मेरी वाइफ है। कहते आप इसका जो मोबाइल है उसके ऊपर आप ही का नंबर था, तो हस्बैंड लिखा हुआ था, तभी आपको कॉल की। इसका एक्सीडेंट हो गया था, ट्रक एक्सीडेंट हुआ था, वो ऑन the spot की डेड डेड थी। मुझे बड़ा दुख हुआ। मैं इसकी बॉडी जो थी मॉर्चरी में रखवाई, पुलिस ने मेरे हाथ में नहीं दी। तो पूछ रहे थे पोस्टमार्टम करवाना, मैंने कहा नहीं बॉडी ख़राब हो जाएगी। बस फिर उसके बाद में मैं सारा कुछ इसका मतलब करके, तो माँ बाप भी मेरे बड़े दुखी हुए कि वाइफ इसकी अच्छी थी चली गई। तो ये शमा भी बड़ा रोई, बहुत रोई है। अब ये तो थी नहीं घर में, शमा ही थी। शमा तो पहले भी मुझे खाना देती थी। बस फिर मैं, शमा जो थी वो मुझे खाना देती रहती थी, पर वो चुप हो गई थी। अब उसको ये भी था कि मेरे को पता नहीं कहाँ जाना पड़ेगा, अब मैं कहाँ जाऊँगी। वो ये सोचती होगी ना कि जीजू तो मुझे शायद रखेगा नहीं। पर मैं नहीं उसको कुछ बोलता था, मैं ज़्यादातर घर से बाहर ही रहता था। और मतलब जब आता था तो अपने इसको मैं बोल देता शमा को, मैं कहा अपने आप को ना लॉक कर लो तो बाहर मत आना। बस मुझे बस ऐसे ही था कि मेरे ना मेरे सामने आए ना मैं इसके सामने जाऊँ। मैं घर लॉक कर लेता था, अपने कमरे को लॉक कर लेता था, इसको कहता था अपना कमरा लॉक कर ले, मुझको नहीं, बस ऐसे ही मुझे था। फिर तीन साल ऐसे ही निकल गए। तीन साल तक वो मुझे बेचारी खाना देती रही, कॉफ़ी देती रही। फिर मेरी मम्मी जो थी वो बोली मेरे को, कहती कि अब ये बेचारी कहाँ जाएगी। मैंने कहा मम्मी मैं तो नहीं ना निकाल रहा इसको, जहाँ है बेचारी को रहने दो। मम्मी कहती अब इसकी स्टडी भी कंप्लीट हो गई है। मैंने कहा हाँ। तो शमा को बुलाया उसने, मेरी मम्मा ने। शमा भी अपने कमरे से निकली तो मुझ मैं भी सामने ही था। तो मेरी मम्मी कहती शमा, वो कहती हाँ जी बोलिए। कहती आप कमल से मैरिज कर लो।
उसने नीचे मुँह कर लिया, उसका कोई जवाब नहीं था। तो कहती अगर हम लोग करवा दें तो आपको बुरा तो नहीं लगेगा ना? उसने ऐसे सिर हिलाया कि नहीं, बुरा नहीं लगेगा। तो बस मेरी मम्मी ने मेरी मैरिज शमा के साथ करवा दी। वैसे तो वो लड़की भोली भाली थी, तो सच बताऊँ मैंने उसको इस नज़र से कभी देखा ही नहीं था। मेरे सामने तो वो बच्ची सी थी, पर मेरी मम्मी ने मेरी उसके साथ मैरिज करवा दी थी। तो मैं उसको लेके गया, हनीमून पे लेके गया मैं उसको। मैं उसको टच नहीं किया, तीन महीने तक मैंने उसको टच नहीं किया, सच बताऊँ मैं, क्योंकि मेरे अंदर वो फीलिंग्स भी नहीं थी कि ये मेरी वाइफ है या कुछ। तो फिर धीरे धीरे अब उसके क्लोज मेरे को जाना था, मुझे पता था मेरी वाइफ है, मुझे उसका ख्याल रखना है। मैं उसका सारा करता था, मैं उसको कपड़े लेके देता था, शॉपिंग करवाता था। शाम को मेरा जो दोस्त था ट्विंक डिम्पल, उसी ने मुझे बोला था, कहता उसकी भी शादी हो गई थी लड़की से, एक अच्छी लड़की से। तो मुझे कहता था मैं अपनी वाइफ को लेके जाता हूँ ना गोलगप्पे खिलाने, तू भी लेके जाया कर। ऐसे ही फिर मैं उसको शमा को बोलता था चल मेरे साथ गोलगप्पे खाने चल। वो शाम को रोज़ चलती थी। तो बोटिंग करने में कभी कभी उसको लेके जाता था। मैंने उसको बोर नहीं होने दिया और बातें उससे करता रहता था। बस इसी तरह हम लोग क्लोज़ आए और फिर हमारे को एक बेबी हुआ। तो इस तरीके से मेरी लाइफ में ये इंसिडेंस हुआ। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you so much. तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अभी तक बने रहने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, अगर ये स्टोरी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो I hope आपकी जो सराउंडिंग्स है हमेशा प्यार से भरी रहें। आपके लव वंस, आपके नियर वंस, आपके डियर वंस हमेशा आप लोगों के साथ रहें। आपके ऊपर प्यार की बारिश हो और आपको हमेशा गॉड अच्छी अच्छी चीज़ों से ब्लेस करता रहे। वंदे मातरम, जय हिंद।